क्या हाल है दोस्तों, आज हम बहुत ही यूनिक और इपिक टॉय की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, जिसका लुक, फील और पावर आपको बिल्कुल असली AK47 की जैसे लगेगी। हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, मैं बात कर रहा हूँ AK47 toy gun की। तो अगर आप भी एयरसॉफ्ट gun के दीवाने हैं तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज की ये अनबॉक्सिंग वीडियो। और ये देखिए, इस बॉक्स को खोलने से ज़्यादा इसको फाड़ने में मज़ा आ रहा है। जैसे हम इसको फाड़ते हैं तो इसके अंदर से निकल कर आता है हमारा ये वाला बॉक्स। इसे मैंने ऑनलाइन परचेज किया था, अगर आप इसे खरीदना चाहो तो लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर आप लोगों को मिल जाएगी। तो इसको तो कर देते हैं हम साइड में, क्योंकि ये हमारे कोई काम का नहीं है। और बात करें इसके प्राइस की तो वो भी मैं वीडियो में आगे आप लोगों को दिखा दूंगा, लेकिन उससे पहले हम खोल कर देखते हैं हमारे इस वाले बॉक्स को। और इस बॉक्स की पैकेजिंग है वो आप देख सकते हो, एकदम काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है। और यार ये देखिए हमारी AK47 gun, ये बाहर से इतनी ज़्यादा प्रीमियम दिख रही है, तो शायद इसको हाथ में लेने के बाद में तो ये और भी ज़्यादा प्रीमियम लगेगी। चलो इसको खोल कर देखते हैं। और ये देखिए भाई, इसमें तो वज़न भी काफ़ी ज़्यादा है। चलो और क्या क्या आता है इसके अंदर वो भी देख लेते हैं। तो ये है इसका पीछे लगने वाला हिस्सा, और ये है शायद इसके आगे लगने वाला हिस्सा, और ये है जिसके अंदर हम गोलियां डालेंगे ओ की। तो चलिए यार बिना टाइम वेस्ट किए सबसे पहले डालते हैं इसके एक एक पार्ट्स को। देखो ये है इसका पीछे वाला हिस्सा, ये इसके अंदर कुछ इस तरीके से सेट होता है। ये देखो ये एकदम अच्छी तरीके से सेट हो चुका है। और ये वाला हिस्सा शायद इसके आगे लगता है कुछ, सॉरी इस तरीके से। और ये है हमारी लेज़र। इस लेज़र को हम कुछ इस तरीके से इसके अंदर सेट कर सकते हैं। ये देखो हमारी लेज़र है वो सेट हो चुके हैं। और एक ख़ास चीज़ आप लोगों को बता देता हूँ कि इस लेज़र के अंदर यहाँ पर डलते हैं तीन छोटे छोटे सेल। इसको तो हम बंद कर देते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये है हमारी लेज़र का लाइट। हम चाहें तो इसे ऑन भी रख सकते हैं और ऑफ भी रख सकते हैं। जैसे ही मैं लेज़र को ऑन करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसके अंदर है वो कलरफुल लाइट हमें देखने को मिलती है। और यहाँ पर आगे आगे देखो एक लेज़र है जो कि आप लोगों को अभी नज़र नहीं आ रही होगी, रात के अंदर हम आप लोगों को सीन दिखा देंगे। इसके अलावा इस बड़े से बॉक्स के अंदर कई सारी गोलियां भी आती हैं। और ये जो बुलेट आप देख रहे हो इनकी संख्या है 500 से भी ज़्यादा। ये है इसका मैगजीन बॉक्स और इसके अंदर हम चाहे जितनी गोलियां डाल सकते हैं। यहाँ पर देखो एक लॉक लगा हुआ है और जैसे हम इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितना ज़्यादा स्पेस है। चलो हम एक पैकेट गोलियाँ का इसके अंदर डाल लेते हैं। और ये एक साथ मैं देखो इसके अंदर सभी गोलियाँ डाल लेता हूँ, ये देखो। और अब कर लेते हैं इसको यहाँ से बंद। और इन गोलियों को रिलोड करने के लिए देखो हमारे पास यहाँ पर एक स्प्रिंग सी लगी हुई है, इसको हम पीछे करके इसको नीचे करेंगे तो ये यहाँ पर लॉक हो गई है। अब हम इसको कुछ इस तरीके से करेंगे तो इसके अंदर देखो गोलियां लोड हो जाएगी।
और यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे ही हम इसको थोड़ा बहुत हिलाएंगे तो ये देखो इसके अंदर सारी गोलियाँ वो लोड हो चुकी हैं। अब हम इस स्प्रिंग को कर देते हैं वापस ऊपर। इसके अंदर कितनी गोलियां लोड हो चुकी हैं वो हमें साफ साफ यहाँ पर नज़र आ जाएंगी। और ये खाली होते ही हम इसको फिर से इसको बैक करके और इस तरीके से करेंगे तो इसके अंदर वापस इतनी गोलियां हैं वो लोड हो जाएगी। तो चलिए एक बार हम डाल लेते हैं अब इसको यहाँ पर। इसको जब हम यहाँ पर डालते हैं तो यहाँ पर देखो एक है वो लॉक लगा हुआ है, इसको हमें नीचे करना पड़ता है। और जैसे ये नीचे होता है तो ये हमारा है एकदम से अच्छी तरीके से सेट हो जाता है। ये देखो तो फाइनली हमारी gun है वो एकदम अच्छी तरीके से बनकर रेडी हो चुकी है। दोस्तों एक बार आप इसकी डिज़ाइन पर फोकस करो, इसका black matte finish, smooth line और रियलिस्टिक डिज़ाइन बिल्कुल आपको असली AK47 की याद दिला देगा। और इसका ये जो हैंडल है ना, इसकी ग्रिप काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है और ये प्लास्टिक काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल लग रहा है। ये देखो ये लकड़ी का सा लग रहा है ना आपको एकदम असली सा, लेकिन ये प्लास्टिक का बना हुआ है। जब हम इसको हाथ में लेते हैं तो काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट भी हमें फील होता है, जो कि बच्चों के लिए परफेक्ट है। लेकिन अगर आपको भी टॉय gun का शौक है तो आप भी इंजॉय कर सकते हैं। बात करें इस टॉय gun के फीचर्स की, तो इसके ऊपर देखो यहाँ पर एक रिलोड करने के लिए ये एक चीज़ दी गई है, जिसे क्या बोलते हैं ये तो मुझे पता नहीं, लेकिन जैसे हम इसको पीछे करते हैं तो ये हमारी gun है वो रिलोड हो जाती है। और ये है इसका एक स्मूथ बटन, ये रिलोड नहीं हुई, चलो इसको फिर से रिलोड करते हैं। और देखो जैसे इसके अंदर से कट की आवाज़ आ जाती है, इसका मतलब ये हमारी gun है वो रिलोड हो चुकी है। चलो मैं इस लेज़र को भी ऑन करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। और इसकी लाइट है वो आप इस दीवार के ऊपर देख सकते हो आप आसानी से। देखो दिन के अंदर भी कितनी ज़्यादा परफेक्ट दिख रही है। तो चलो अब जल्दी से इसकी टेस्टिंग करके आप लोगों को दिखा देते हैं, क्योंकि मुझे भी पता आप लोगों की भी एक्साइटमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही होगी इसको देखकर। चलिए इसकी टेस्टिंग अब मैं नीचे करके आप लोगों को दिखाता हूँ। और इसका साउंड भी आप देख लेना कितना ज़्यादा खतरनाक है। और इस गोलियों को चलाऊँगा मैं यहाँ पर, तो देखो ओ तेरी की। और यहाँ पर आप देख सकते हो इसके अंदर देखो कितना बड़ा छेद हो चुका है और हमारी गोली भी इसके अंदर ही है, ये भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। चलो छोड़ो, नहीं मिल रही इसके अंदर, इसको तो हम साइड में कर देते हैं। और बात करें इसकी रेंज की, तो इस AK47 gun की गोली है वो 100 फुट से भी ज़्यादा चली जाती हैं। और दोस्तों इसे कभी भी आप घर पर ट्राई मत करना, क्योंकि थोड़ी देर पहले मैंने इस बंदूक को है कुछ इस तरीके से हाथ में लेकर गोली छोड़ने की कोशिश की थी, लेकिन मेरे इतनी ज़ोर से लगी कि भाई पूछो मत। दोस्तों बात करें इसकी प्राइस की, तो मैंने इसे सात सौ रुपये के अंदर ऑनलाइन खरीदा था। अगर आप इसे खरीदना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आप लोगों को लिंक मिल जाएगी, वहां पर क्लिक करके आप इसे परचेज कर सकते हैं। कि सात सौ रुपये के अंदर यार ये इतना मस्त खिलौना है कि मज़ा आ जाता है, सच्ची में मज़ा आ जाता है। मैंने इसको टेस्ट भी करके आप लोगों को दिखा दिया है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी आज की ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि मैं इस चैनल पर है इसी तरीके की वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।